नमस्कार, वेब दुनिया समाचार में आपका स्वागत है। पेश हैं आज की प्रमुख खबरें। पेशावर के बाशा खान विश्वविद्यालय में बड़ा आतंकवादी हमला। पश्चिमोत्तर पाकिस्तान के अशांत खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में भारी हथियारों से लैस चार से दस आतंकवादियों ने बुधवार को एक प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय में घुसकर छात्रों और शिक्षकों पर अंधाधुंध गोलियां चलाना शुरू कर दी, जिससे कम से कम तीस लोगों की मौत हो गई और करीब पचास लोग घायल हो गए। बंदूकधारी प्रांत के चारसद्दा जिले में स्थित बाशा खान विश्वविद्यालय में घुस गए और उन्होंने कक्षाओं एवं छात्रावासों में छात्रों और शिक्षकों पर गोलियां चलानी शुरू कर दी। यह विश्वविद्यालय पेशावर के दक्षिण पश्चिम में करीब पचास किलोमीटर दूर स्थित है। मरने वालों में एक प्रोफेसर भी हैं। सुरक्षा बलों ने चार आतंकवादियों को मार गिराया है। मृतकों की संख्या बढ़ने की आशंका है। भारत के प्रधानमंत्री narendra modi ने भी हमले की कड़ी निंदा की है। भारत ने किया दिशा सूचक उपग्रह I R N S S एक ई का सफल प्रक्षेपण। अमेरिका आधारित जी पी एस जैसी क्षमता हासिल करने की दिशा में एक और कदम बढ़ाते हुए बुधवार को भारत ने अपने पांचवें दिशा सूचक उपग्रह I R N S S एक ई का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण कर दिया। भारत ने यह प्रक्षेपण अपने विश्वसनीय P S L V C इकतीस के माध्यम से किया। P S L V C इकतीस ने अपने सफर का आगाज बिल्कुल सटीक तरह से करते हुए सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट पर उड़ान भरी और फिर उन्नीस मिनट बीस सेकंड के बाद इसने उपग्रह को कक्षा में डाल दिया। यह अंतरिक्ष केंद्र चेन्नई से एक सौ दस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। प्रधानमंत्री मोदी ने सफल प्रक्षेपण पर वैज्ञानिक समुदाय को बधाई दी है। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में मुठभेड़, दो आतंकवादी मारे गए। दक्षिण कश्मीर के पुलवामा जिले के एक गांव में सुरक्षा बलों के साथ मंगलवार रात से जारी मुठभेड़ में दो आतंकवादी मारे गए। सेना के एक अधिकारी ने बताया कि नैना बाटापोरा गांव में आतंकवादियों के होने की जानकारी मिली थी। इसके बाद सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर दी। जैसे ही सुरक्षा बल लक्षित घर के नजदीक पहुंचे, आतंकवादियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए दो आतंकवादी मार गिराए। जॉन कैरी ने दी सऊदी अरब और पाकिस्तान को चेतावनी। अमेरिका के विदेश मंत्री जॉन कैरी ने सऊदी अरब और पाकिस्तान को परमाणु हथियारों के व्यापार में शामिल नहीं होने की चेतावनी देते हुए कहा है कि यदि सऊदी अरब ऐसी किसी योजना के साथ आगे बढ़ता है तो उसे परमाणु अप्रसार संधि के तहत सभी तरह के बुरे परिणाम भुगतने होंगे। कैरी ने ऐसे समय पर यह कड़ी चेतावनी दी है जब सऊदी अरब के पाकिस्तान से परमाणु हथियार खरीदने की कोशिश करने संबंधी मीडिया रिपोर्टें सामने आ रही हैं। कैरी ने सी एन एन से कहा कि निश्चित ही हमने ऐसी बातें सुनी हैं, लेकिन आप परमाणु बम खरीद नहीं सकते, नहीं उनका हस्तांतरण कर सकते हैं।
भारत दुनिया के शीर्ष पांच संभावनाओं वाले बाजारों में शामिल। भारत दुनिया भर में कारोबारियों के लिए शीर्ष पांच सबसे ज्यादा संभावनाओं वाले बाजारों में से एक बनकर उभरा है, क्योंकि यह घरेलू और वैश्विक कंपनियों के लिए सर्वश्रेष्ठ अवसरों की पेशकश करता है। एक सर्वेक्षण में यह तथ्य सामने आया है। विश्व आर्थिक मंच की सालाना बैठक में पी डब्ल्यू सी द्वारा जारी वार्षिक वैश्विक सी ई ओ सर्वेक्षण रिपोर्ट के मुताबिक लोगों ने समग्र वृद्धि की संभावनाओं के लिहाज से जिन शीर्ष पांच बाजारों पर विचार किया गया उनमें अमेरिका, चीन, जर्मनी, ब्रिटेन और भारत शामिल हैं। यह सर्वेक्षण तिरासी देशों के चौदह सौ नौ मुख्य कार्यकारियों के बीच कराया गया, जिसमें कहा गया है कि प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व में निरंतर बेहतर निष्पादन कर रहा भारत अब पांच सबसे अधिक संभावनाओं वाले बाजारों में से एक है। ये थे अब तक के मुख्य समाचार। और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन कीजिए हमारी website W W W dot Webdunia dot com. नमस्कार।